नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके अपने channel Ncert eTeaching में। आज मैं आपके लिए लेकर के आया हूँ Nagraj की दो कॉमिक का रिव्यू, KUNDALI और AATANKWADI NAGRAJ। ये करेक्ट, ये जो इसका टाइटल है थोड़ा सा आपको अटपटा या अजीब लगेगा कि Nagraj आतंकवादी किस तरीके से हो सकता है। एक्चुअली Nagraj की जो शुरुआत हुई थी वो एक आतंकहर्ता के रूप में हुई थी कि वो इस तरीके के comics शुरू में आया करते थे। देखिए थर्टी टू पेजेस के इस पर comics लिखा होता था और आतंकवाद से लड़ाई के रूप में Nagraj ने शुरुआत करी थी। लेकिन अगर आपको इनिशियल स्टोरी पता हो Nagraj की, पहला जो इशू आया था Nagraj, उसमें Nagraj खुद आतंकवादियों का मोहरा था एक तरीके से। एक डिटेल इसकी स्टोरी, इंटरेस्टिंग ओरिजिन स्टोरी है। इन ब्रीफ मैं आपको बता देता हूँ कि प्रोफेसर नागमणि Nagraj को अपना आविष्कार बताते थे उस समय। हालांकि बाद में इसकी स्टोरी में काफ़ी चेंज आया था। इस सीरीज से देखिए खजाना सीरीज करके आई थी, इससे मैं ओरिजिन में थोड़ा चेंज किया गया था। अदरवाइज़ शुरुआत की जो स्टोरीज इस तरीके की आती थी उसमें बताया गया था कि प्रोफेसर नागमणि ने खोजा है या आविष्कार किया है Nagraj का, और उसमें कुछ उसको कंट्रोल करते थे किसी चिप से या कैप्सूल से जो उनके माइंड में फिट था, और बाद में Nagraj उससे आज़ाद होकर के एक सुपर हीरो बन जाता है और आतंकवाद से लड़ाई शुरू कर देता है। उसी सेम कॉन्सेप्ट का जो फर्स्ट comics में यूज़ किया था उसी को थोड़ा सा मॉडिफाई करके इसमें यूज़ किया गया है, वो चीज़ इसमें ऐड की गई है। और शुरुआत में एक बाबा गोरखनाथ करके एक कैरेक्टर इंट्रोड्यूस किया गया था, और एक नेवला है शिकांगे करके, काफ़ी फेमस है, Nagraj की शुरुआत के इश्यूज में देखने को मिलता है। देखिए एक ये देख पा रहे होंगे आपको, तो वो इसमें इसलिए दिखाया गया क्योंकि जब Nagraj आज़ाद हुआ था तो बाबा गोरखनाथ का उसमें बहुत बड़ा रोल था। तो जब उस कॉन्सेप्ट को लेंगे तो बाबा गोरखनाथ का अपीयरेंस भी हमें देखने को मिलेगा। ये देखिए, ये है बाबा गोरखनाथ। शुरुआत के को जो Nagraj के comics आया करते थे इस तरीके के थर्टी टू पेजेस के, जिसमें आतंकवाद के खिलाफ Nagraj ने कोई लड़ाई छेड़ रखी थी और वो अलग अलग कंट्रीज़ में ट्रैवल करके जो है आतंकवाद से लड़ाई किया करते थे। उस समय बाबा गोरखनाथ एक बहुत इंपॉर्टेंट फीचर जो उनका है कैरेक्टर हुआ करते थे। पर जैसे एक खजाना सीरीज आई है नाइनटीन नाइन्टी फाइव में, जब Anupam Sinha जी ने इसी सीरीज़ बनाई, आप वो सीरीज़ देख सकते हैं। यहाँ पे जैसे कि यहाँ पे त्रिफना सीरीज़ भी रखी हुई है और काफ़ी है। तो Nagraj काफ़ी इवोल्व हुआ है over a period of time. आप पुराने वीडियो मेरे चेकआउट कर सकते हैं। आप खजाना सीरीज़ का रिव्यू या मृत्युदंड सीरीज़ का रिव्यू अगर चेकआउट करेंगे तो वहाँ मैंने डिटेल में समझाया है कि किस तरीके से Nagraj में क्या-क्या रिबूट किया गया, किस तरीके के चेंजेस किए गए और किस तरीके से उन्होंने Nagraj की जो है लाइफ को अफेक्ट करा। तो ये भी एक सीरीज़ का एक्चुअली पार्ट था, पर RAJ Comics इसको एज ए सीरीज़ लेता नहीं है, इसलिए इसके रेफरेंस जो है पार्ट्स में आते हैं। कभी कोई कॉमिक रिप्रिंट होता है, कभी कोई कॉमिक रिप्रिंट होता है। जैसे कि मेरे पास सिक्स इश्यूज थे, अभी फ़िलहाल मेरे पास ये दो ही निकाले हुए हैं। एक इशू था पहला, मैं थंबनेल में इसको पिक्चर जरूर लगाऊंगा, कालचक्र उसके बाद कुंडली, फिर ऐलान जंग, फिर काली मौत, फिर Nagraj अमेरिका में और फिर आतंकवादी Nagraj. इनमें से कालचक्र, कुंडली, आतंकवादी Nagraj, इनका रिप्रिंट हमें 2018 में भी देखने को मिला था। सिक्सटी रुपीज़ के हिसाब प्राइस में इसको रिप्रिंट किया गया था। ओरिजिनली ये ट्वेंटी ट्वेंटी रुपीज़ के आए थे ईयर 2003 में। ड्रैकुला एक सीरीज़ जो है वो एंड हुई थी Nagraj और Super Commando Dhruv की, उसके जस्ट बाद ये आतंकवादी सीरीज़ आई थी। हालांकि इसको एज ए सीरीज़ नहीं ले गया। जैसे अगर मैं त्रिफना सीरीज़ की बात करूँ या खजाना सीरीज़ की बात करूँ तो उसको एक कंप्लीट सीरीज़ के रूप में लेते हैं और जब भी रिप्रिंट आते हैं तो उनके एक साथ आते हैं, तो रीडर्स को अच्छे से कलेक्ट कर पाते हैं। जैसे ये भी एक सीरीज़ आप देख सकते हैं, ऊपर भी एक टू पार्ट सीरीज़ रखी है, पर इसको एक सीरीज़ का दर्जा नहीं मिला क्योंकि हर एक Comics के लास्ट में थोड़ा कंक्लूड करके समाप्त लिख दिया जाता था। देख चेक करते हैं इसमें क्रमशः लिखा है कि समाप्त लिखा है, देखिए समाप्त लिख दिया गया है। हालांकि सिक्स Comics की एक जर्नी थी ये Nagraj की। Nagraj को जब रिबूट किया गया था, मैंने कई बार मेंशन किया है, आप ज़रूर चेक करें खजाना सीरीज़ का रिव्यू या फिर मृत्युंजय सीरीज़ का रिव्यू। तो इसमें क्या हुआ था कि Nagraj को रिबूट करके थोड़ा सा अलग रूप दिया गया था श्री Anupam Sinha जी द्वारा। इससे पहले Nagraj के इस तरीके के Comics आया करते थे एक आतंकहर्ता के रूप में। हालांकि रिसेंटली ईयर 2020 के बाद में अभी के आसपास का जो टाइम है, अभी Nagraj के थ्री वर्जन्स बना दिए गए हैं, आतंकहर्ता Nagraj और विश्वरक्षक Nagraj और एक नरक नाशक Nagraj, एक और करके अलग डायमेंशन का Nagraj दिखा रखा है। तो अलग पैरेलल वर्जन्स हो गए, पहले ये एक ही था। तो जब हम Anupam Sinha जी द्वारा बनाए गए Nagraj को पढ़ रहे थे 1995 से जो हमको आतंकहर्ता वाली इमेज मिलती थी इस तरीके की, और 95 के बाद ये खजाना सीरीज़ के बाद में अलग अलग तरीके का रूप देखने को मिला, थोड़ा सा टर्न ट्विस्ट के साथ में विश्वरक्षक Nagraj. देखिए जिससे उसका एक Comics यहाँ पे दिख रहा है। तो इससे विश्वरक्षक Nagraj की छवि में जितने सारे इश्यूज आए, कुछ मैंने इंक्लूड कर रखे हैं यहाँ पे, तो उस सीरीज़ में 2003 से थोड़ा सा फिर से हमें पुराना फ्लेवर देखने को मिला। ऐसा कुछ हुआ उस विश्वरक्षक Nagraj की लाइफ में कि वो फिर से नाग एक आतंकवादी के खिलाफ एक उसने एक थोड़ी सी जंग छेड़ दी और उसको अलग अलग कंट्री जाना पड़ा और एक अच्छी सीरीज़ बन गई थी उसमें। और उसका लास्ट Comics था आतंकवादी Nagraj. तो बहुत ही इंटरेस्टिंग है ये आतंकवादी Nagraj का जो नाम लिया गया है, बहुत सोच समझ करके लिया गया है। ये फर्स्ट Comics से कनेक्ट करता है या इनिशियल Comics से कनेक्ट करता है और काफ़ी इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट लिया गया है फिर से। और ये दो Comics मैंने इसलिए शामिल किए हैं अभी, ये दोनों ही एटीन में रिप्रिंट हुए थे। ये देखिए इसमें लिखा होगा कॉपीराइट में, सॉरी ये नाइनटीन रिप्रिंट हुआ था कुंडली, और आतंकवादी Nagraj शायद एटीन या नाइनटीन हुआ था। तो ये अच्छी बात है, नाइनटीन तक सिक्सटी रुपीज़ प्राइस में मिला, ट्वेंटी में प्राइस जो है इंक्रीज़ करके एटी कर दी गई, सिक्सटी फोर पेज वाले Comics, और अभी फ़िलहाल वन ट्वेंटी चल रहा है प्राइस। तो नाइनटीन में काफ़ी अच्छा रखा गया sixty rupees price. Two thousand fifteen में जो रिप्रिंट्स आई वो भी सिक्सटी रुपीज़ के और नाइनटीन में, तो चार साल तक सेम प्राइस में प्रिंट करना it's a good thing. अभी तो सिक्स मंथ में ही प्राइस बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो रहा है। खैर प्राइस की बात छोड़ते हैं फ़िलहाल।
तो सिक्स पार्ट की सीरीज़ मेरे अकॉर्डिंग मान सकते हो, अदरवाइज इनको स्टैंड अलोन इश्यूज भी माना जा सकता है। तो सिक्स पार्ट की सीरीज़ में फाइनल पार्ट ये माना जा सकता है। थंबनेल में मैं सभी सिक्स पार्ट के जो है पिक्चर्स लगाऊंगा, क्योंकि मैंने मेरे जो पुराने Comics थे उनके मैंने फोटोग्राफ जरूर ले रखे हैं डोनेट करने से पहले, तो वो मैं लगा दूंगा। तो ये KUNDALI सेकंड कहलाएगा अगर हम पहला काल चक्र माने तो। पहला काल चक्र था, सेकंड था KUNDALI, थर्ड एनाले जंग, फोर्थ काली मौत, फिफ्थ Nagraj अमेरिका में और सिक्स्थ ये। और Nagraj अमेरिका में अभी 2020 में रिप्रिंट किया गया था। यही मैं आपको बता रहा था कि इसको एक सीरीज़ नहीं कंसिडर करते, अदरवाइज एक साथ रिप्रिंट करना चाहिए। तो इसके कुछ पार्ट्स कभी रिप्रिंट होते हैं, कुछ पार्ट्स कभी रिप्रिंट होते हैं। तो ये जो लास्ट Comics था ये था AATANKWADI NAGRAJ, 64 पेजेस का ही था। और एक तरीके से इसको MULTISTAR भी कंसिडर कर सकते हैं, क्योंकि लास्ट के कुछ पार्ट में, क्योंकि Nagraj सबसे जो है मोस्ट पावरफुल हीरो माना जाता है इसका RAJ Comics में। तो अगर इसमें अगर Nagraj अनकंट्रोलेबल हो जाए तो उसको कंट्रोल करना ईजी नहीं होगा। तो श्री Anupam Sinha जी ने ये अच्छा ट्विस्ट डाला है इसमें। ये देखिए, INSPECTOR STEEL, PARMANU और DOGA को भी इसमें लिया गया है लास्ट में। पर इंटरेस्टिंग थिंग है इसमें Super Commando Dhruv का अपीयरेंस नहीं मिलता, अदरवाइज Nagraj के जितने भी क्रॉस ओवर है उसमें Super Commando Dhruv मिलता है। ये एक ऐसा सीरीज़ का लास्ट पार्ट बन जाता है। ये देखिए, इसमें ब्रीफ में शुरुआती स्टोरी भी मेंशन की गई है। ये रिप्रिंट तो है लेकिन इसमें ओरिजिनल सेट डिटेल्स मेंशन नहीं की गई। देखिए आप, सभी ऐड वगैरह नए दिए गए हैं। बस ये देखिए, वाह, वेरी गुड वेरी गुड। अच्छा, मेरे से आई, सॉरी, मेरे से मिस्टेक हो गई है। ये एक्चुअली पहले आई थी ड्रैकुला सीरीज़ से, ईयर 2002 में जो VIDHWANS और PARKALE प्रिंट हुई थी, उसके बाद ये AATANKWADI सीरीज 6 पार्ट्स आए थे, उसके बाद ड्रैकुला सीरीज आई थी। थोड़ा सा मिस्टेक हो गया मुझसे, देखिए, इसलिए इसमें ड्रैकुला का ऐड है। तो ये जो Comics है इसके अगर कवर को हम कंसिडर ना करें तो पूरा ओरिजिनल डिटेल्स के साथ में रिप्रिंट हुआ। देखिए आप, इसमें जो ऐड आपको दिखेंगे वो पुराने ऐड दिखेंगे जो उस समय एग्जैक्ट आए थे। लाइए उसको देख लेते हैं अगर ऐसा रिप्रिंट हुआ तो। ये बाबा गोरखनाथ है। और एक चलिए पहले ऐड दिखाता हूँ, फिर एक इस बात को मेंशन करके इस वीडियो को एंड करेंगे। ये देखिए, इसमें जब जो 6 पार्ट की सीरीज़ ख़त्म होती है तो क्या लिख रखा है, देखिए, मुझे भी इस बात का आभास हो रहा है कि बाबा कि मेरी और नागपाशा की अगली मुलाकात शीघ्र होगी, अति शीघ्र, क्योंकि जस्ट इसके बाद में ड्रैकुला सीरीज़ प्लान हुई थी। ये देखिए, ड्रैकुला का हमला जो उसका फर्स्ट पार्ट है उसका एंड यहाँ पे दिया गया है। तो ये पूरा ओरिजिनल सेट डिटेल साथ में है, बस ये जो है कवर इसका चेंज कर दिया गया है। ये है थोड़ा सा प्रॉब्लम, कुछ नहीं है। देखिए, ये देखिए, इसमें Nagraj Dhruv के उस समय के जो 2 3 या 2 के जो तक के Comics थे उनकी लिस्ट भी दी गई है। और पेज नंबर 19 पे भी और 32 पे भी एक ऐड आता था, उसको भी देख लीजिए, बिल्कुल वही पुराना ऐड देखिए 2 3 मैंने बताया था ना आपको। और 31 या 32 पे भी हमें एक ऐड देखने को मिलेगा। ये देखिए, बिल्कुल ओरिजिनल डिटेल्स है, बस कवर में थोड़ा चेंज कर दिया कवर में लेटेस्ट ऐड शामिल करने की वजह से ये एग्जैक्टली ओरिजिनल डिटेल जैसा प्रिंट नहीं बन जाता है। अदरवाइज़ कुछ नए प्रिंट्स मेरे पास है, देखिए ये ये ऐसे प्रिंट्स आजकल आते हैं जिसमें ओरिजिनल सेट डिटेल्स को शामिल किया जाता है। एग्जैक्टली जैसा आया था वैसा का वैसा Comics हमें देखने को मिलता है। तो ये काफ़ी एक ख़ास Comics बन जाता है आतंकवाद जो सीरीज़ है Anupam Sinha जी की तरफ से, क्योंकि बाकी जो आतंक हर्ता सीरीज़ है वो अदर आर्टिस्ट के द्वारा हमें मिलती है, चाहे वो पुरानी सीरीज़ हो 1995 से पहले की या फिर ईयर 2007 से जो ललित कुमार शर्मा जी ने शुरू की थी और हेमंत कुमार जी उसे आगे बढ़ा रहे हैं आतंकहर्ता Nagraj की। तो Anupam Sinha जी द्वारा आतंकवाद को को बेस बना करके जो सीरीज़ बनाई गई थी उसमें लास्ट Comics ये था, 64 पेजेस का है और इसमें अदर सुपर हीरोज़ भी हैं। और जो लास्ट में आपको बात बता रहा था कि बाबा गोरखनाथ जो 1995 से पहले काफ़ी इंपॉर्टेंट करेक्टर थे Nagraj के Comics के, और नागपाशा और गुरुदेव ये नए करेक्टर इंट्रोड्यूस हुए थे एज विलेन। ये देखिए Comics का नाम भी नागपाशा रखा गया था और ये नागपाशा के गुरु का नाम गुरुदेव था। तो ये 1995 से जब से रिबूट किया है अनुपम जी ने, तब से बहुत ही इंपॉर्टेंट करेक्टर बन गए थे RAJ Comics के या Nagraj जी सीरीज़ के। तो ये एक ऐसा है जिसमें दोनों को मिलाया गया है अनुपम जी के द्वारा। देखिए इसमें बाबा गोरखनाथ भी दिखाई देते हैं और नागपाशा गुरुदेव भी दिखाई देते हैं, देखिए आप। और इस तरीके से जो है इसको एक एक पीक पॉइंट मान सकते हैं, कल्मिनेशन मान सकते हैं। आर्टवर्क इसका शानदार है, आर्टवर्क की भी बात कर ली जाए, देखिए विनोद कुमार जी की इंकिंग है। मेरे द्वारा करे गए सभी रिव्यूज़ में मैं कई बार बता चुका हूँ कि Anupam Sinha जी की पेंसिलिंग और विनोद जी की इंकिंग बेस्ट कॉम्बिनेशन है। और ईयर 2000 से ही कलरिंग में भी जो है एक्सपेरिमेंट्स होना शुरू हो गए थे और देखिए काफ़ी अच्छे कलर आए थे उस समय। ये 2003 का है ये Comics, और क्योंकि अब ये ग्लोसी में रिप्रिंट हुआ है तो ये कलर और भी ज़्यादा निखर करके सामने आ रहा है। देखिए बहुत अच्छे से कलरिंग हुई है इसकी। तो इसका आर्टवर्क हमने देख लिया, थोड़ा KUNDALI पे भी नज़र डाली जाए। ये देखिए इन दोनों का आपको फ्लेवर एक जैसा दिखेगा, वो येलो येलो सा इसका है और इसमें जो एक साइंटिस्ट है पोल का एक नई इंट्रोड्यूस हुई थी उसका देखिए यहाँ पे रोल भी है। तो ये दोनों में काफ़ी कनेक्शन है, इन दोनों को साथ में पढ़ा जा सकता है। हालांकि अकॉर्डिंग टू मी ये भली सीरीज़ कंसिडर ना होती हो, ये सिक्स पार्ट का एक सीरीज़ है आतंकवाद रिपोर्ट का श्री Anupam Sinha जी द्वारा। बाकी स्टैंड अलोन भी अच्छी तरह से पढ़े जा सकते हैं। इसमें बेसिक कॉन्सेप्ट ये था, कालचक्र जो Comics था इससे पहले का, अभी फ़िलहाल जस्ट मेरे पास नहीं है, वो निकाला हुआ नहीं है। उसमें भारती जो Nagraj, ये देखिए नया करेक्टर इंट्रोड्यूस हुआ था, जो पोल का एक साइंटिस्ट है। तो भारती जो RAJ Comics का करेक्टर है, Nagraj की लाइफ में काफ़ी इंपॉर्टेंट करेक्टर है भारती, तो उसका किडनैप हो जाता है। क्राइम किंग जो विलेन, क्राइम किंग में एक विलेन आए थे हमारे पास सुप्रीम हेड, वही विलेन कालचक्र में रिपीट हुए थे। देखिए ग्लोसी में रिप्रिंट है, आप आर्टवर्क देख सकते हैं। अनुपम फिर से विनोद जी की इंकिंग है बहुत अच्छी। तो इसमें भारती का किडनैप हो जाता है और उसके जस्ट बाद का ये स्टैंडर्ड Comics है KUNDALI. तो इसमें कुछ इवेंट्स भी हैं, प्लस पुराने कैरेक्टर से नगीना भी इंट्रोड्यूस हुई है, नया कैरेक्टर डाला गया है और धीरे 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 ये उस जर्नी की तरफ ले जाती है Nagraj को। ये देखिए इस चित्र में देखिए ग्लास, ब्रोकन ग्लास बना रखा है और उसकी कलरिंग आप देखिए कितनी अच्छी है। टू थाउजेंड टू या थ्री की Comics है। तो एक अच्छा एक्चुअली स्टैंड अलोन Comics भी इसको मान सकते हैं। बहुत कम इसमें कनेक्ट किया गया है। लास्ट में जाकर के वो कंसर्न उठाया गया है कि भारती को कौन लेके गया है या उसको किस तरीके से ढूंढा जाए। और फिर ये जो साइंटिस्ट है वो शुरुआत में थोड़ा विलेन टाइप का दिखा रखा है, फिर इसमें कैरेक्टर में थोड़ा सा चेंज दिखाते हैं कि ये जो है हेल्प करना चाहती है Nagraj की भारती ढूंढने में। देखिए अब Nagraj के हाथों नहीं बचे कि आतंकवाद को पनाह देने वाले हैं। Nagraj अफगानिस्तान जाकर भारतीय जिंदा वापस लाएगा। तो एक्चुअली जो आतंकवाद की सीरीज़ है उसमें चार Comics हम लोग कंसिडर करते हैं, ऐलान जंग, काली मौत, Nagraj अमेरिका में और AATANKWADI NAGRAJ. लेकिन मैं इसको कालचक्र से से ही शुरू करता हूँ क्योंकि घटनाक्रम वहाँ से शुरू हुआ था। तो कालचक्र से भारतीय किडनैप हुआ था, KUNDALI में एक नई वैज्ञानिक मिली, इसका कनेक्शन मिला और फिर जो है आतंकवाद से लड़ने की राह पर निकल पड़ता है Nagraj ईयर टू थाउजेंड थ्री में। अनुपम जी द्वारा रचित है ये। तो उसमें ये चार Comics में जो आतंकवाद की राह में चलता है उसमें लास्ट Comics ये है। टोटल सिक्स Comics का है और फिलहाल इस वीडियो में मैंने सिर्फ इन दो ही Comics को इंक्लूड किया है। तो I hope ये वीडियो आपको इंटरेस्टिंग लगा होगा। इसी के साथ मैं अपने इस वीडियो को मैं एंड करता हूँ। अंत तक बने रहने के लिए सभी का धन्यवाद।